Happy fasting days to all of those जो कि navratri के फास्टिंग कर रहे हैं। तो आज मैं बहुत ही simple वे लेकर आई हूँ सामक के चावल की खिचड़ी का। जी हाँ, सामक के चावल ये बहुत ही छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स होते हैं। एक्चुअल में ये ग्रास फैमिली से बिलोंग करते हैं और जो चावल नहीं होते, कई जगह इनको मोरधन बोलते हैं, सामक, झंगोरा, इंग्लिश में इनको barnyard millet बोलते हैं। ये इतनी न्यूट्रिशियस वैल्यूज़ रखते हैं कि आपकी आपकी बॉडी को डिटॉक्सीफाई कर सकते हैं। तो इसलिए इनको व्रत के चावल भी बोलते हैं और इनको फास्टिंग में रिकमेंड करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, Sonia's Kitchen में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं सामक के चावल की इस खिचड़ी को घर में बहुत ही simple तरीके से कैसे बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने एक कप लिए हैं ये सामक और इसको बस हम जैसे चावलों को रिंस करते हैं ना, ऐसे ही हम इनको रिंस करेंगे। तो यहाँ पर दो से तीन बार इनको हम वॉश आउट करेंगे। तो ये देखिए मैंने पानी डाला है और इस तरह से इसको चलाकर हम इसके पानी को ऐसे निथारेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो ये पानी हम पौधों में देंगे, इसको गिराएंगे नहीं। और इसी तरीके से हम इसको दोबारा से रिंस आउट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर टोटल तीन बार इनको इसी तरीके से वॉश आउट किया है। तो फाइनली बस अब हम इसमें पानी डालकर ऐसे ही रख देंगे। और दूसरी तरफ हम ले लेंगे कुकर और कुकर में हम यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा तेल। तो जो भी आप तेल खाते हैं वो तेल डालें आप। और यहाँ पर थोड़ी सी ड्राई Curry leaves डाली हैं, ये ऑप्शनल है। और थोड़ा सा जीरा डाला है, ये वन टीस्पून फुल। और बस इसको हम हल्का सा ऐसे भून लेंगे। तो ये मीडियम फ्लेम पर हो रहा है सब कुछ। और अब हम इसमें डाल रहे हैं ये काली मिर्च को ना मैंने बेलन से इस तरह से क्रश किया था, थोड़ा सा भून के, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, जब भी सामक की खिचड़ी बनाएं तो ये ज़रूर ट्राई करें आप। और इसको भूनने के बाद हल्का सा मैंने यहाँ पर डाला है हींग, तो जो नहीं चीज़ें खाते हैं वो ना डालें। और स्वाद के अनुसार नमक, तो जो भी नमक खाते हैं आप, सेंधा अगर यूज़ कर रहे हैं तो सेंधा नमक डालें। हल्का सा भून लेंगे बस। अब इसमें अपना ये सामक के चावल डाल देंगे। तो पानी हमने इनका निकाल दिया था और इस तरह से थोड़ा सा इसको ऐसे चलाएंगे बस। अब हम इसमें जो उसके पॉट में जो बचे हुए चावल थे उसमें भी ऐसे पानी डालेंगे। तो ये अभी मैं एक कप पानी डाल रही हूँ इसमें। ये देखिए, आपको मैं इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि आपको पता लग जाए कि मैं इसमें कितने कप पानी यूज़ कर रही हूँ। तो ये मैंने दूसरा कप पानी डाला है और यहाँ पर मैंने ये तीसरा कप पानी डाला है। और अब मैंने यहाँ पर आधा कप पानी और डाला है, यानी एक कप चावल में मैंने साढ़े तीन कप पानी डाला है। बस इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको हम ढककर कम से कम दो से तीन विसल आने का वेट करेंगे। तो यहाँ पर टोटल मैंने दो विसल्स लगवाई हैं। तो ये पहली लगी है और यहाँ पर ये दूसरी विसल लगी है। तो बस गैस को बंद कर दें इसके बाद, और जब ये ठंडा हो जाएगा, इसका प्रेशर आउट हो जाएगा, तब हम इसको खोलें। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा कुकर बिल्कुल तैयार है। और ये देखिए बहुत स्मूथ सी खिचड़ी बनी है हमारी, बहुत ही हेल्दी बहुत होती है ये और टेस्टी तो बहुत लगती है ऐसे simple वे में खाने में। कई लोग इसमें मूंगफली और उबले हुए आलू का यूज़ करते हैं, तो आप भी डाल सकते हैं एट अ टाइम। जब आप इसका फ्राई, इसका तड़का बना रहे होते हो ना, तब आप डाल सकते हो। आप इसको नॉर्मल डेज़ में भी खा सकते हो। जैसे अगर कोई बीमार है ना तो भी आप उसको दीजिए, ये आपकी बॉडी को डिटॉक्सीफाई करती है। बहुत ही बढ़िया आ, मतलब ये खिचड़ी बनती है और हेल्थ वाइज ये बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पर मैं एक इसका थोड़ा सा तड़का बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने पैन में हल्का सा तेल डाला है, थोड़ी सी Curry leaves डाली हैं और हल्का सा मैंने यहाँ पर जीरा डाला है। तो बस, और यहाँ पर मैंने हल्की सी काली मिर्च भी डाल दी थी पिसी हुई, तो मुझे बड़ा शौक़ है उसका, इसमें मुझे बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप इसमें oregano seasoning, red chilli flakes या हरी मिर्च काट के डाल सकते हो, तो जैसा भी आपको पसंद है, तो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही है। और अगर आज आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें हमारी वीडियो को। और अगर आप अभी अभी मेरे चैनल पर आए हो तो इसको सब्सक्राइब किए बिना तो बिल्कुल भी मत जाइएगा और बेल के साथ कीजिए, जिससे कि मेरे सारे के सारे नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें जो भी मैं अपलोड करती हूँ। और बस फिर मिलते हैं ऐसी किसी फ्रूटफुल वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.